हाई गाईज नमस्ते वेलकम बैक टो मैं चैनल एडांब लोको की घर में शादी है और बहुत सारे लोगों की खुद की शादी है और ऐसी सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं कि स्टार्टिंग में थ्यान आता नहीं है कि यार हमें डाइट करना है, हमें वेट कम करना है, पहले तो प्यार मोहबत में बहे ही रहते हैं हम लोग, जल्दबाजी वाली गलतियों से, और जैसी आप हानी मून तक पहुचते हो, अपने कपड़े ट्राय करते हो, आपका फिर से बलून की तरह फूल जाते हो, और वहाँ पर जाके नए कपड़े खरीते हो, जो आप प्लानिंग करके जाते हो, वो कपड़े आपको आते ही नहीं ह होती हैं, जिसकी वज़े से आपको प्रॉब्लम ऐसी पेस करनी पड़ती हैं, वो होती है, फास्टिंग की डाइट, बहुत ही लंबे समय तक आप फास्टिंग पर रहते हो, जीरो सॉल्ट कर लेते हो, एक-एक हफता, या फिर आप लिक्विड डाइट पर आ जाते हो, एक- अपनी बाक्टू रोटीन में आते हैं, डबल गेन कर लेते हैं, आज की वीडियो में मैं लेके आई हो आप लोगों के लिए एक वेडिंग डाइट, जिन जिन लोगों के शादी है, जिन जिन के घर में शादी है, अगर आप बीस दिन, तीस दिन तक भी अगर आप ये पड़ जाएगा, बाट इतना जरूर में बोलनी हूँ, आपको बहुत अच्छा फील होगा, आप बहुत अच्छे तरीके से अपने आपको प्रेजेंट करने लाइफ हो जाओगे, आपका वेट लॉस भी हो जाएगा 30 डेस के अंदर, अराम से 6-7 किलो, बड़े अराम से इ अपने आपको नीम जरूर देना, रेस्ट जरूर देना, और यह जो डाइट है, यह तो बी ओनेस्ट, आप 30 डेस से जादा मत करना, जिनके घर में शादी बहुत ही पास है, कम से कम 15-20 दिन आप लोगों के पास होने चाहिए, इस डाइट पर आने के लिए, नाओ, नेक्स situation, इस डाइट के साथ आपको चलाने होंगे detox water, मेरी इस से पहले वाली वीडियो में मैंने detox water डाले थे, आपको यह detox water अड़ करने हैं, अपनी इस डाइट के साथ, every alternate day, आप कोई साथ भी एक detox water, जो आपको समझाए, जो आपको easy लगे, वो आप बना कर अपने साथ लेके जाएंगे, अगर आप बाहर भी जा रहे हैं, make sure आप अच्छे से पानी पीओ, detox water के साथ साथ आपको ठाई से 3 लीटर नॉमल पानी पीना चाहिए, और जिस दिन आपको urine pass करना है, आप अपना urine pass करेंगे immediately, उसको hold मत करना, next, आपको 8 खंटी की नीद चाहिए ही चाहिए, I can totally understand, ऐसी situation में नीद पूरा करना बहुत ही बड़ा टास्क होता है, but आप प्लीज अपनी नीद को उपर ध्यान देंगे, रात को अगर 6 गंटी की नीद है, दिन म पालर जाओ और स्पा ले क्याओ, घर में ही ममा की हेल्प लीजे, भाबी की हेल्प लीजे, और या फिर खुद से अपनी बॉड़ी को बहुत अच्छे से प्रेस कीजे, ताकि आपके बॉड़ी के जितने पेंस है वो निकले, जितनी थकावट है वो निकले, आपको से उस से बात लेकर खुले कपड़ों में अराम से सोने चले जाएंगे, और हमेशा ध्यान रखेगा रात को सोने से पहले अपने कपड़े जरूर चेंज करें, नेक्स्ट एंड मोस्ट इंपोर्टन चीज, बिल्कुल नहीं लेना, ओ माइगाड मेरा शरीर इतना फैला हु अगर आप में मोटापा भी है, आपके अंदर कॉंफिदेंस है, आप अच्छे से कैरी भी कर जाओगे, बाट मेरा है सिजेशन है कि आप फिट दिखोगे तो और अच्छे दिखोगे, इस डाइट के हम शुरुवात करते हैं मौनिंग ड्रिंग से, मौनिंग ड्रिंग कैसे इसको अध्र को हम एक किलास में डाल जोगे है आपर, ऍक्स्ट इसके अंदर में डाल दूँंगी पानी, गरम, इसके अंदर में डाल जीक है मेरा हाफ लेमिन जूस, इसकेंदर हम डालेंगे हाफ स्पून जितना हनी, और हमारी morning drink बिल्कुल ready है next अब हमारी शादी है और हमें तो glow तो चाहिए अपनी चीक्स पे अपने आपको बिल्कुल shiny शाइनी दिखाना है ताकि लोग पूछे ना की facial कौन सा करा है point is कि facial से glow नहीं आता मेरी जान मैंने आज सा खाड ली एक आदर बारी facial को लिया होगा life में glow आता है आपकी body के अंदर क्या क्या चीज़े आप डाल रहे हो आप कितने positive हो life को ले कि आपकी सोच कैसी है आपका खान पान कैसा है अब हम बात करते हैं यह है simple morning drink जो मैंने अभी आपको तिकाई है बट अगर आप लोग afford कर सकते हो आपके पास अच्छा juicer है यह है तीन juices मैं यह कहूंगी आप वोवली morning drink अगर ले पारे हो ठीक है नहीं तो इन तीनों में से कोई भी एक juice आप अपने लिए पिक करना morning drink पे for example सबसी easiest way बताती हूँ एक दिन हम अधरक वाला morning drink लेंगे एक दिन juice ऐसे करके alternate day चलाईए बट जिन जिन लोगों के पास juice है नहीं है और जो juice बिल्कुल अफॉर्ड नहीं कर सकते हैं वो अधरक वाला पानी चलाएंगे तब भी आपका weight loss का amazing result निकलेगा next अब हम move करते हैं breakfast में breakfast में हम लेंगे सफेद तिल और प्याज की रोटी कैसे बनानी है चलते है kitchen में अब हम बात करते हैं breakfast की breakfast के लिए हमें चाहिए प्याज और तिल की रोटी बनानी है वो भी multi grain आटा so यहाँ पर सबसे पहले मुझे चाहिए गेहू का आटा मैंने लिया है एक करची यह दो फुलके बनाने के लिए मैं आटा डाल रहे हैं second इसके अंदर अब हम डालेंगे एक करची मकीव का आटा next इसके अंदर एक करची मैं डाल रहे हैं मेरा रागी का आटा नेक्स्ट इसके अंदर मैं एक कर्चे जितना डाल रहे हूं मेरे सपेध पिल थोड़े से और नेक्स्ट इसके अंदर मैं डालूँगी मेरा सुखा धनिय का पाउडर पिंच ओफ सॉल्ट सबसे इंपॉर्टन इंग्रीडियंट हमारा कस्तूरी मेथी नेक्स्ट भुनाव जीरा पाउडर पिंच और हेंग पाउडर येस थोड़ा सादा और लास्ट यहाँ पर अजवाईन नेक्स्ट इसके अंदर मैं डालूँगी मेरे प्यास आटे के अंदर मैं डाल दूँगी मेरा गरम गरम पानी और इसको खूब अच्छे से हम मिक्स करेंगे और अब हम इसको पड़े रहने देंगे ऐसे ही पांच से दस मिनिट के लिए पांच से दस मिनिट के बाद खूब अच्छे से हम इसको गूल देंगे खूब अच्छे से, जिसकी शकल याद आ रही है, जिससे गुसा उसकी शकल याद करो, और इसको खूब अच्छे से कूटो आटे को, और ये जो आटा है, हमारा बिल्कुल ही तैयार है, ओके जी, सो अब मैंने इस पे लगा दिया ए घी, और मेरे हाथ पे भी मैं लगा दिया खी थोड़ा सा, ओके, मेरे हाथों में नेल्स हैं, इसको बेलने में संजना रानी हमारी मदद कर रही है, चेर्स टू संजना, उसने लीचे कपड़ा लगाया है, ताकि ये टूटे ना, ओके, भौत ही बढ़िया, बहुत बहुत ही बढ़िया, ओके जी, सो अब हम इसे पका ओके, सो ये हमारी चपाती, और ये लगा दिया, जी हमने इस बेखी, और इस रिदी, वेलकम बाक जी, रोटी बनाने का मन नहीं है, रोटी खाने का मन नहीं है, नेक्स्ट, अब हम लेके आते ब्रेक्विस का ऑप्शन हमारा मूंग दालवड़ा, मूंग दालवड़ा कैसे बनाना है, चलते है किचिन में, ओके जी, नेक्स्ट हम बनाने जा रहे हैं, मूंग दालवड़ा, मूंग दालवड़ा के लिए, यहाँ पर मेरे पास है, मैंने एक गंटा पहले सोप करी थी, यह हमारी यलो मूंगे की दाल, इसको हम इसमें आट कर देंगे, यह हमने आट कर पर हम डालेंगे नमक, सुखा धनिया पाउडर, हिंग पाउडर, और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी गरम, दो से तीन चममत जितने, और अब इन सब को हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे, मिक्स्टर जो है वो थिक होना चाहिए, काफी अच्छे से थिक, अब हमारा कस्तूरी मेथी, और इस सब को हम खूब अच्छे से, मिक्स करेंगे, ओके, नेक्स्ट, इन सब के लिए हम डाल देंगे थोड़ा थोड़ा सा घी, दो-दो बूंदे, और अब हमारा जो यह मिक्शर है, यह हम इसमें आग करेंगे, करेंगे, करेंगे करेंगे, और यह हम खूबूरा देंगे करेंगे, करेंगे, जाइ रच्छे, यह काएगे अजित्ट, यह हम आरिष्ट, यह हम बनना कैना मेंगे, ओके, यह अल्मोस्ट रेडी हो चुके हैं, ओके जी, सो पाइ पर्सन इस साइस के छे से साथ वड़े जो हैं खा सकते हैं, और I would say अपम जो हैं वो खा सकते हैं. वेलकम बैक जी, ना रोटी खाने का मन हैं, ना मुंगदाल वड़ा खाने का मन हैं, इसमें हम नेक्स्ट ऑप्शन रखेंगे वेच दलिया, यह रा वेच दलिया का वेडियो, आप इसको चूस कर सकते हैं, नेक्स्ट, मुझे यह सब कुछ भी खाने का मन नहीं है, और ना ही म अब हम बात करते हैं, बेसन और गेहूं की स्टफ रोटी, मेथी, बीटरूट और पालकी, यह रही वीडियो, आप इन में से कोई भी रोटी पिक कर सकते हैं, अगर आप रोटी ले रहे हैं, मेक्स्ट आप दो रोटी लेंगे, एक साथ, एक चमच घी के साथ, उसके साथ हर का बना हुआ पिकल आप ले सकते हैं, मार्केट का नहीं, और अगर आपको चाय की एडिक्शन है, मिल्क वाली टी अन कॉफी, उसको एडिक्टेड हो तो बिल्कुल डाइट से मत निकालना, जोश-जोश में पूरा दिन सर्दत करेगा, आप आधा कप अपनी मिल्क वाली ट आमले का सीजन आचुका है, मार्केट में इतने प्यारे-प्यारे सुंदर-सुंदर गोल-गोल आमले मिल रहे हैं, हरे-हरे मज़ा आजाता देखकर, और आमले का लड्डु इतना यमी होता है, ट्रस्समी मेरी रेसिपी ट्री किजे, इतना बड़ी आमले का लड़्डू ब इन सब को हम ब्लेंड करेंगे अभी अब बनाने जा रहे हैं आमले के लड़ू यह रहा मेरे पास घी यह मेरा घर का घी है मैं इसमें डाल दूंगे आधी कर्षे जितना घी नेक्स्ट इसके अंदर में डालेंगे मेरा आमला इसको हम खूब अच्छे से पकाएंगे कम से कम से कम साथ से आठ मिनिट के लिए अब यह बिल्कुल ही मुझे लग रहा है ड्राइ हो गए है इसको खूब अच्छे से हमने पका लिया आपले को अब इसके अंदर हम डालेंगे शकर या फिर आप जागरी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं मेरे पास शकर है तो मैं शकर यूज कर रही हूं या पर गैस को अब हम बंद कर देंगे और खूब अच्छे से शकर को इसमें मिक्स करेंगे और अब हम इसे ठंडा करेंगे ओके अब इस मिक्षर को हम ठंडा होने रहेंगे तक हम इसके लडू बना सके ओके अब हम बनाते हैं इनके लडू डेली हम लेंगे वन लडू मिट ब्रेक्फिस में एक अमले का लडू हम लेंगे मिट ब्रेक्फिस में और यह बहुत ही सिंपल रेसिपी है छे से साथ वीक का बना के आप फ्रिज में रखिए खाने से पहले उसको अवन में गरम कर लीजे अवन नहीं है आपके पास कोई बात नहीं आप उसको बहार निकाल के रख दीजे न वह नहीं बनाने को मिल रहा जी हम लेंगे बेसन और फ्लेक्सीट का लडू यह रहा रेसिपी बेसन और फ्लेक्सीट का भी एक लडू बट मेक शॉर सबसे पहले आपकी कोशिश रहेगे आप आमले का लडू ट्राए करेंगे नेक्स जब आब मूब करते हैं लंच में आप बेसन का चिला लेजिए नेक्स्ट में यह चाती हूँ आप उसके अलावा दाल के चीले लीजिए दाल के चीले बहुत सारे मेरे चानल पर हमुंग दाल का चीला आप ओर्स और किनुआ का चीला लेंगे हमें लंच में सर्फ चिले ही रखने हैं एंड मेक्षर वो दाल क बने होई चीले हों दाल के अंड सिवाय चीलो के अलावा हम और कुछ भी नहीं लेंगे यहां तक हो गया है वी फूड की बाद दाल के चीले भी हो गया लंच में मॉर्निंग का भी हमने है वी कर लिया और लंच हम फिनिश करेंगे दो से तीन बजे के बीच में अब नेक्सट आपके मयंड को रिलैक्स करेंगी थार्ड कोऽ एक को ऐखती है ग्लो यहें अपके वेइनल लॉस में इनलावे रिजल को पीमता से कशल्ड कावी जाना रहे है एज्ड़ है कि इसमें चैन जलिए अब माला जा रहे है यह मैंने डाल दिया, यहां मेरे पास मौसंबी के पील, अच्छे से वाउच की हुए, यह भी मैंने इसमें डाल दिया, next यह रही मेरे पास, solid coral seeds, वो भी मैंने इसमें डाल दिया, इसको हम खूब अच्छे से पकाएंगे, खूब अच्छे से, जब तक ये हाफ कप जितना हो जाएगा and it's ready कोशिश करना पील टी के साथ आप पचास ग्राम पनीर सौते करके या पचास ग्राम तोफू सौते करके लें बट अगर आपको वो भी खाने का मन नहीं है कोई भी एक सीजनल फूट उठा लें मैं यह आपर बोलूँगी आप चीकू ले लो कीवी ले लो, पाइन आपल ले लो बनाना शाम को अभी मत लीजेगा इन सारे फूट में से कोई भी एक फूट पिक कर लेजे कोशिश करना सिफ टी से काम सिलाने की बट अगर आपको भूख लगी तो आप फूट डेफिनेटली ले सकने हैं अब बात करते हैं डिनर की सिर्फ एक अपनी जो आउटफिट है ना जो शादी पेहननी है वो टांग तो अपने कमरे में साइब पर उसको देखो नाइट में मुझे इसमें फिट आना है मुझे इसको पहनना है मेरा साइज स्मॉल है मैं एक्स्ट्रा स्मॉल बहुत सारे ब्रैंड्स का जो मुझे अभी भी नहीं घुसता मैं लेके रख लेती हूँ पिछले साल के लिए होई है कोशिश करती हूँ उसमें गुसने की कुछ-कुछ में मैं पिट आ बे चुकी हूँ और ऐसे ही तो हम मोटिवेट होते हैं अब मेरा जितना भी मेरा पास मेंबर है मैंने सब को बोला था कि दिवाली का आउटफिट लेंगे एक नमबर टाइट नहीं आया तो अगली दिवाली पे पहल लेंगे बट एक लीज हम अपनी तरफ से ट्राय तू करेंगे ताकि हमारा डिनर में कोई भी चीटिंग ना हो वी ओल आ क्यूमन हम कही ना कहीं जुकते हैं रुकते हैं इमोशनल ईटिंग करते हैं बट इनर के टाइम पे हमें फुल सटॉप चाहिए यह हमारा टाइम नहीं है हमDaniel फूल बनने का या पिर खाने का या फिर यह सोचने का कि भी यह खा लेते हैं कल को कुश भी हो selfie देखा जाएगा, कुछ नहीं देखा जाएगा, वेडिंग में सबको आपको देखना है, ठीक है, सो अब डिनर में हम चूस करेंगे सिफ वर सिफ सूप, सूप हम कौन कौन से ले सकते हैं, मेरे चानल पर मैंने काफी सूप की रेसिपी डाल रखिया है, टमाटो सूप, ब्रॉ पनीर और अंडे नहीं खाए हैं, आप डिनर में सूप के साथ 50 ग्राम्स तोफु पनीर या पर टू बॉइल एक्स का वाइट पार्ट आप ले सकते हैं, नेक्स अंधी मोस्ट इंपॉर्डन चीज, नमक डिनर में मत लेना, अमेसिंग रिजर्स मुलेंगे, जिन लोगों के बीपी लो रहते हैं, प्लीज आप नमक 8 कीजिए, पिंच ओफ हिमालिया पिंक सॉल्ट आप ले सकते हैं, बट बाकी टाइम पर डिनर में जो सॉल्ट है, वो अवाइट कीजिएगा, अब बात करते हैं, नींद लाने की, रात को तो नींद भी चाहिए और अच्छी एक कप लेमिन ग्रास्टी, यह रही उसकी कमटीट वीडियो, उसको देखो, उसको बनाओ, लीजिए, जिन चिन लोगों को लेमिन ग्रास्टी नहीं अच्छे लगते हैं, मुझसे खटा रात को नहीं पिया जाता, आप सर्दिया भी आ जाएंगी, मेरे सेंस्टिव है जब बंदा प्रेशन में होता है, काफी पेरिंस ऐसी गड़बर करते हैं, बेट कम कर, बेट कम कर, बेट कम कर, बेट कम कर, बंदा ओवर प्रेशराइज हो जाता है, और वेट कम करने की जगे बढ़ा लेता है, जब आपको लगे आपको वेट कम करना है, जब आपको लगे की पिच्चर्स में इसाँ शेयर कीजेगा I'll see you in next upcoming video and मैं तिवाली के बहुत अच्छे व्लोग्स बनाने वाली हूं विए साँच में सारा काम अपना ख़तम करने के मूड में हूं and Friday, Saturday, Sunday, My Day में फामली के साथ So, आप मेरा दूसरे चैनल को देख सकते हैं, वाँ पे मैंने व्लोग्स का चैनल पे मेरे डेली बेसिस पर कुछ ना कुछ अपलोड करती हूं So yeah, that's it. I'll see you soon in my next upcoming video. Take care जी. Bye-bye. Wish you all a very happy Diwali. मैं Diwali पे कोशिश करूंगे लाइव आने की, आप लोगों को विश्च करने की मेरा बहुत मैने. So yeah, see ya. Bye-bye.